हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप अपने browser में इस तरीके से देखते हैं, गूगल का आइकन हट चुका है, आप जो भी सर्च कर रहे हैं यहाँ पर Microsoft Bing में सर्च हो रहा है। आप यहाँ पर उसके पेज में देखेंगे तो गूगल का पेज गायब हो चुका है, यहाँ पर Microsoft Bing आ गया है। तो ये होता है, आप कोई थर्ड पार्टी वेबसाइट में चले जाते हैं या कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेते हैं अपने लैपटॉप कंप्यूटर में। तो हम यहाँ पर गूगल वापस कैसे लाएं, तो उसके लिए सबसे पहले आप यहाँ थ्री डॉट पे चले जाएं। इसके बाद आप सेटिंग्स में चले जाएं। इसके बाद कुछ इस तरीके से पेज ओपन होगा, तो आपको सर्च इंजन पर चले जाना है। यहाँ पर आप देख पाएंगे सर्च इंजन का एक छोटा सा कॉलम। यहाँ आप ड्रॉप डाउन मेन्यू यानी इस एरो पे क्लिक करें और गूगल पे यहाँ पर क्लिक कर दें। इसके बाद आप सब कट कर दें, पूरा पेज बिल्कुल से कट कर दें, बंद कर दें Google Chrome को, browser को, और वापस से इसे ओपन करें। ओपन करते साथ ही आप देखेंगे यहाँ पर आपका गूगल वापस आ गया है और यहाँ पर जो भी सर्च करेंगे आपको यहाँ पर गूगल में ही सर्च होके शो होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।